Morning guys, welcome back to the channel. जब भी गाड़ी की बात आती है ना बेस मॉडल की, तो बेस मॉडल में सबसे ज़्यादा गाड़ी कौन सी देखी जाती है भाई, वो देखी जाती है tata tiago. अल्टो भी आती है, अल्टो का जहाँ प्राइस छः लाख रुपए हो गया, वहीं इस गाड़ी का जो प्राइस है सीएनजी में आपको पड़ जाता है लगभग आठ लाख रुपए। और इसका जो Ex-showroom प्राइस है बेस वेरिएंट का वो पड़ता है पाँच लाख अस्सी हज़ार रुपये। और इस इसी प्राइस पॉइंट में आपको गाड़ी के अंदर सेफ्टी से लेके बहुत सारे फीचर देखने को मिल जाते हैं। तो अभी जो आपके सामने वेरिएंट खड़ा है, ये खड़ा हुआ है इसका XT वाला वेरिएंट, जो इसका होता है सेकंड टॉप वेरिएंट। और इसके अंदर आपको सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं जो आपको एक गाड़ी में चाहिए होती हैं। तो चलिए अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि अगर आप XT वेरिएंट की तरफ जाते हो, CNG वाले की तरफ, तो आपको कितने प्राइस की पड़ेगी और क्या-क्या फीचर इसके अंदर आपको मिल जाते हैं। पहले बात कर लेते हैं गाड़ी के फ्रंट की। तो जो गाड़ी का फ्रंट है वो कुछ इस टाइप का आपको देखने को मिलता है। अब ये थोड़ा सा ना हुड इसका आगे की तरफ कर दिया गया है। यहाँ पे आपको टाटा का लोगो मिल जाता है और साथ ही ये क्रोम कलर की बैजिंग देखने को मिल जाती है। नीचे आपको जो है स्किड प्लेट मिल जाता है, रेडिएटर मिल जाता है। और सबसे जो अच्छी बात है कि इसके XT वेरियंट में आपको मिल जाते हैं प्रोजेक्टर हेडलैम्प। आपको दिख रहा है वहाँ पे प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिल जाते हैं। हाई बीम के लिए आपको हेलोजन बल्ब का सेटअप देखने को मिल जाता है और नीचे फॉग लैम्प भी देखने को मिल जाते हैं जो अगेन हेलोजन बेस्ड ही है। तो फ्रंट में ओवरऑल आपको ये चीज़ देखने को मिलती है। साथ ही आपको अब उसमें DRL भी देखने को मिल जाता है। ये ये सिर्फ XT वेरिएंट में ही मिलेगा और जो DRL है दिन में चलता हुआ काफ़ी अच्छा लगता है। जाते हैं गाड़ी की साइड प्रोफाइल की तरफ। साइड प्रोफाइल की तरफ जैसे ही आप आओगे, सबसे पहले आपको इसमें अलॉय व्हील का डिज़ाइन थोड़ा चेंज मिल जाएगा, क्योंकि ये अलॉय व्हील नहीं है, ये व्हील कवर है। और इसका जो व्हील है उसका डिज़ाइन कुछ इस तरीके से कर रखा है कि व्हील कवर लगने के बाद ये कुछ अलॉय व्हील का डिज़ाइन आपको लगता है। साथ ही इसके अंदर आपको पंद्रह फोर्टीन इंच के जो स्टॉक टायर है वो देखने को मिल जाते हैं। ये पिछहत्तर पैंसठ आर फोर्टीन इंच का इसका टायर साइज आता है। और साथ ही भाई साहब इसमें जो इंडिकेटर है ना वो भी आपको ORVM पे देखने को मिल जाता है। तो ये बड़ी अच्छी बात है कि बेस वेरिएंट में जो इंडिकेटर फेंडर पे मिलता है वो XT वाले वेरिएंट में आपको ORVM पे मिल जाता है और ये थोड़ा ग्लॉसी ब्लैक में आपको देखने को मिलता है, जो गाड़ी की लुक को ऑफकोर्स कहीं ना कहीं अच्छा कर देता है। तो अगर आप गाड़ी की ग्राउंड क्लियरेंस की बात करोगे तो वो भी आपको लगभग 178 mm के लगभग मिल जाती है, मतलब 180 के अराउंड मिल जाएगी। तो ग्राउंड क्लियरेंस भी गाड़ी का काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। साथ ही आपको इसके अंदर यहाँ पे कीलेस एंट्री का ऑप्शन मिल जाता है, रिक्वेस्ट सेंसर नहीं मिलता वरना कीलेस एंट्री का ऑप्शन आपको इसके अंदर मिल जाता है। पीछे की तरफ आप अगर आप आओगे तो वही आपको इस पर भी 50 लाख की बैजिंग यहाँ देखने को मिल जाती है। मतलब टाटा अभी तक 25 सालों में 50 लाख गाड़ियों का जो रिकॉर्ड है वो कंप्लीट कर चुका है, सेल आउट हो चुकी है। और भाई थोड़ा सा और अगर आप पीछे की तरफ आओगे तो यहाँ पीछे का जो हिसाब किताब है कुछ इस तरीके का है। यहाँ पे आपको वाइपर मिल जाता है, डिफॉगर मिल जाता है, वॉशर मिल जाता है और साथ ही ICNG की बैचिंग यहाँ देखने को मिल जाती है। अब इसका जो बूट है वो अंदर से भी ओपन हो जाता है और साथ ही आप इसको यहाँ से भी ओपन कर सकते हो, चाबी से भी ओपन कर सकते हो। अभी इसके अंदर एक छोटा सा चेंज होना बाकी है, जैसे कि आपने अल्ट्रोज में देखा होगा या फिर आपने पंच में देखा होगा नया वाला, कि जो CNG का सिलेंडर है वो ट्विन सिलेंडर टेक्नोलॉजी अब आ गई है। लेकिन अभी भी tata tiago में आपको पुराने वाला जो सिलेंडर की टेक्नोलॉजी है वही देखने को मिलती है। तो इसके अंदर आपको कोई बूट स्पेस नहीं मिलता है। हालांकि इसका जो अगर सिलेंडर हटा दे तो अच्छा खासा बूट स्पेस है, लेकिन अभी सिलेंडर लगने के बाद बूट स्पेस नहीं है। और जो टायर आप नीचे देख रहे हो वो भी आपको सीट फोल्ड करके निकालना पड़ता है तो थोड़ा सा ये प्रॉब्लम इसमें रहता है। लेकिन हाँ भाई, ये चीज़ कॉम्प्रोमाइज़ की जा सकती है अगर आपको गाड़ी में अच्छी खासी सेफ्टी मिल जाए और साथ ही आपको इसके अंदर माइलेज काफ़ी अच्छी मिल जाए। तो इंजन की भी हम बात करेंगे, लेकिन पीछे आपको ये सारी चीज़ें मिल जाती है। साथ ही आपको बैक कैमरा पीछे की तरफ मिल जाता है तो और भाई इसके अंदर आपको दो पार्किंग सेंसर भी मिल जाते हैं, क्योंकि गाड़ी के अंदर आता है Android and auto Apple CarPlay. यहाँ पे आपको सीएनजी की वेजिंग मिल जाती है, लोकल फॉर लोकल का यहाँ पे वेजिंग देखने को मिल जाता है। पीछे वाले जो हमारे टेल लैंप है वो कुछ इस टाइप के मिल जाएंगे। ये सारा आपको हेलोजन का सेटअप है पीछे भी। हाँ, लेकिन जो टेल लैंप है उसमें कोई चेंजेस अभी तक नहीं है, जो डिज़ाइन शुरू से आ रहा है वही आपको कंटिन्यू करता हुआ tata tiago में मिलेगा। साथ ही यहाँ पे आपको इसमें फ्यूल जिसकी फिलिंग है वो यहाँ से होती है, सीएनजी भी यहीं से डल जाती है, पेट्रोल भी यहीं से डल जाता है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है, क्योंकि अगर आप इसको कंपेयर करोगे स्विफ्ट से या फिर मारुति सुजुकी स्विफ्ट डिज़ायर, उसमें भी हल्का सा ना यहाँ पे स्पॉइलर मतलब होल देके उसके अंदर सामान दिया हुआ है, लेकिन यहाँ भाई ऐसा नहीं है, आप सीएनजी जो है इसी के अंदर से डलवा सकते हो। बाकी ये था ओवरऑल लुक, बाहर से ज़्यादा कुछ है नहीं इस गाड़ी में दिखाने के लिए। सेफ्टी के पर्पज़ से बता देता हूँ, इसके अंदर आपको A B S, E B D, traction control, दो एयरबैग और साथ ही ई एस पी का फंक्शन भी देखने को मिल जाता है। ई एस पी है जो आपको बड़ी गाड़ियों में देखने को मिलता है, वो आपको टाटा के बेस वेरिएंट से ही देखने को मिल जाता है। तो बाहर से ओवरऑल लुक ये है। आप चलते हैं गाड़ी के अंदर, अंदर चल के दिखाते हैं कि क्या क्या आपको चीज़ें इसके अंदर मिल जाती हैं। जैसा कि ये इसका एक्सटी वेरिएंट है। एक्सटी वेरिएंट में क्या होता है, सबसे पहले जो इसका डोर है वो इतना ओपन हो जाता है, वाइड ओपन हो जाता है। साथ ही आपको चारों पावर विंडो मिल जाती है, लॉक अनलॉक का बटन मिल जाता है और ये थोड़ा क्रोम फिनिशिंग में देखने को मिल जाता है। इसके अलावा जो ओ आर वी एम है वो यहीं से एडजस्ट हो जाते हैं एक्सटी वाले वेरिएंट में, और इसकी जो सीट है वो सिक्स वे एडजस्टेबल है, आगे पीछे ऊपर नीचे दोनों तरीके से इसको एडजस्ट किया जा सकता है। बाकी अगर आप ड्राइवर सीट पे बैठोगे तो देखो यहाँ से सिस्टम गाड़ी का कुछ इस टाइप का दिखता है। ये जो इसका स्टेयरिंग है ये आपका टेलीस्कोपिक है, मतलब टिल्ट है, मतलब टेलीस्कोपिक नहीं है, ऊपर नीचे कर सकते हैं, आगे पीछे नहीं कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे यहाँ पे आपको सारे के सिस्टम के कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं, क्योंकि हरमन का सिस्टम आपको इसके अंदर मिलता है विद एट स्पीकर का सेट, तो सारे कंट्रोल आपको यहाँ मिल जाते हैं। हेडलाइट का एडजस्टमेंट यहाँ से हो जाता है और साथ ही वाइपर वॉशर आप यहाँ से यूज़ कर सकते हो। सीएनजी का जो ऑप्शन है वो मैं आपको बता देता हूँ उसमें कहाँ होता है, लेकिन छोटे मोटे चेंजेस मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ गाड़ी में क्या क्या है। पहले जो इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है कंप्लीटली चेंज हो गया, अब आपको कंप्लीटली इसके अंदर डिजिटल एमआईडी देखने को मिल जाती है। साथ ही इसमें जो एसी है वो आपको ऑटोमेटेड लगेगा, लेकिन भाई ये मैनुअल एसी है, सॉरी ऑटोमेटेड क्लाइमेट कंट्रोल आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है यहाँ से। और ये वाला कंसोल थोड़ा चेंज है, पहले ऐसा नहीं आता था, थोड़ा अजीब आता था, लेकिन अब ये बड़ा अच्छा लगता है, एलिगेंट लगता है, ऑटोमेटेड क्लाइमेट कंट्रोल के साथ ही आ जाता है। हरमन का म्यूजिक सिस्टम है, एट स्पीकर का सेट आता है, आउटपुट बहुत ज़्यादा अच्छा है। आपने पक्का टाटा की गाड़ियों की जो तारीफ है सुनी होगी हरमन के म्यूजिक सिस्टम की, तो इसका सिस्टम काफ़ी अच्छा आता है। साथ ही दो एयरबैग मिलते हैं, एक दो, फ्रंट में आपको दो एयरबैग मिलते हैं, पीछे इसमें कोई अभी एयरबैग का सिस्टम नहीं है, बेस वेरिएंट में दो ही एयरबैग आपको इसके अंदर देखने को मिलेंगे। साथ ही इसके अंदर फाइव स्पीड मैनुअल और ईएमटी का ऑप्शन भी आता है, मैनुअल गियर बैग्स मिल जाएगा और साथ ही अगर आप ऑटोमेटिक की तरफ भी जाना चाहते हो तो आपको ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन इसमें देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको इसका I R V M मिल जाता है। यहाँ पे आप इसका आ, ये फोल्डर लेकिन इसमें वैनिटी मिरर नहीं मिलता और यहाँ पे भी आपको वैनिटी मिरर मिल जाता है। चलिए एक तरफ तो वैनिटी मिरर मिल जाता है। साथ ही आप जैसे कि जितनी भी नई गाड़ी आ रही है उसमें सी टाइप का पोर्ट दे रखा है, लेकिन इसमें अभी भी आपको यूएसबी देखने को मिलता है। बट ये अच्छा है कि ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट चार्जर यहाँ मिल गया है, तो आपको यहाँ पे यूएसबी मिल गया, ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट चार्जर मिल जाता है और थोड़ा बहुत स्पेस यहाँ है और पीछे की तरफ भी आप इसमें सामान रख सकते हो। तो ओवरऑल जो फ्रंट में लुक है कुछ इस टाइप का है। सबसे जो अच्छी बात है वो है इसका स्टीयरिंग। इसका स्टीयरिंग बहुत लाइट है, मैंने कई बार गाड़ी ये चलाई है, इसका स्टीयरिंग वाकई में बहुत ज़्यादा लाइट है। इसको आप माउंटेन ड्राइव पे लेके जा सकते हो और बहुत ही ईजिली ये जो है मुड़ जाता है। फ्रंट से जो ओवरऑल लुक है गाड़ी का वो यही मिलता है। अब चलते हैं गाड़ी के पीछे की तरफ और आपको पीछे दिखाते हैं गाड़ी में क्या क्या मिलता है। जैसे ही आप पीछे वाला डोर खोलते हो यहाँ पे भी आपको पीछे पावर विंडो मिल जाती है, ट्विटर यहाँ मिल जाता है, एट स्पीकर का सेट जैसे मैंने बताया इस गाड़ी में आपको देखने को मिलता है। और भाई इसकी जो सीटिंग कैपेसिटी है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अब इस वेरिएंट में आइसोफिक्स चाइल्ड माउंट आपको नहीं मिलता क्योंकि वो ऑफकोर्स टॉप वेरिएंट की तरफ जाना पड़ेगा। बट अगर आप पीछे की तरफ बैठ जाते हो तो सबसे जो अच्छी बात है कि पीछे वाले पैसेंजर के लिए स्पेस काफ़ी अच्छा अब इसके अंदर हो गया। ये देख रहे हो हम्प, इसमें कोई हम्प ही नहीं है। अदरवाइज आप स्विफ्ट में बैठ जाओ, ठीक है, उसके अंदर आपको क्या होगा, ये थोड़ा सा कम फील होगा, लेकिन भाई इसमें कोई भी ऐसी दिक्कत नहीं है, आराम से पीछे बंदा बैठा हुआ है, ना कुछ फील होता है और स्पेसेस थोड़ा आपको फील होगा। आप देखिए यहाँ से अभी आगे वाले सीट छः फुट के हिसाब से एडजस्ट है और फिर भी इसके अंदर इतना अच्छा खासा स्पेस पीछे की तरफ आपको मिल जाता है सीएनजी होने के साथ ही। और सीएनजी होने के अलग भी फायदे हैं, एक तो आपकी गाड़ी जो अच्छी चलती है, दूसरा आपको पीछे का जो सस्पेंशन सेटअप है वो आपको एक बार दिखा देता हूँ। पीछे का सस्पेंशन सेटअप है ना वो चेंज होता है, उसमें क्या हो जाता है कि आपको जो शॉकर है ना थोड़ा हैवी क्वालिटी का मिल जाता है, जिससे कि आपकी गाड़ी ज़्यादा दबती नहीं है। सीएनजी का जो सिलेंडर है उसकी वजह से ये सारे चेंजेस पीछे की तरफ करने पड़ते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा और आपको स्पेसियस गाड़ी की जो है tata tiago देखने को मिल जाती है। कि अगर बात की जाए तो 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन मिलता है जो 83 bhp और 113 एनएम का टॉर्क आपको निकाल के देता है। और सेम इंजन आपको मिल जाता है पंच के अंदर, सेम इंजन आपको मिल जाता है टाटा की जो अल्ट्रोज आती है उसके अंदर, और इंजन की जो पावर फिगर है काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। अब इस इंजन में आपको सीएनजी का वेरिएंट भी मिल गया, तो कि सीएनजी से जो गाड़ी की एवरेज ऑफकोर्स थोड़ी अच्छी हो जाती है, तो वो आपको कहीं ना कहीं 25 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज निकाल के देती है। सीएनजी पे, पेट्रोल पे ये गाड़ी जो है 20 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज क्लेम करती है। तो ओवरऑल इस गाड़ी का जो प्राइस है मैंने आपको बता दिया, लगभग आठ लाख रुपए की आपको ऑन रोड पड़ जाती है सीएनजी पे। और आपको एक वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताएं।